क्या जोकर 2 एक musical movie होगी? हाँ क्या इससे लोगों अभी से problem हो रही है? हाँ क्या इससे movie की quality वे impact पड़ेगा? आईए जानते हैं तो जोकर 2 का trailer आ चुका है और ये movie आपको theaters में देखने को मिलेगी 4 October को जिन्होंने जोकर 1 देख रखी है उनको ये तो पता ही होगा ये किसी भी universe में take place नहीं करती है एकदम separate है तो आपको जोकर 2 देखने के लिए बस जोकर 1 देखना ही important है और आपको ये भी पता होगा कि इस movie में Harley Quinn आने वाली है जोकर की love interest है comics में और जिसको play कर रही है लेडी गागा अब आपने अगर जोकर 2 के title पे गौर किया है तो movie का title बहुत ही जादा mysterious है जोकर folia dog अब इसका मतलब क्या होता है मतलब कुछ ऐसा है कि अगर आप जान लोगी तो movie की पूरी story इसी में hidden है मतलब पूरी story यहीं पे छिपी हुई है folia dog एक french word है जो एक ऐसी rare condition को बताता है जिसमें दो लोग एक ही mental illness से suffer कर रहे है मतलब दोनों लोग को same type की बिमारी है और इसी वज़ा से दोनों लोग को hallucinations होने लग जाते हैं आप जोकर 1 को थोड़ा से याद करिये तो आपको पता होगा कि जब movie end हुई थी तो हम सब के दिमाग में एक question था कि movie real में take place कर रही है कि सब कुछ जोकर के दिमाग में movie ने हमें एक ऐसी mystery में डाल दिया था जिससे questions पर questions आने लग गए थे अब उस movie में भी जोकर बहुत सारी चीज़ें imagine कर रहा था और कुछ चीज़ें real भी थी और इस movie में भी same होने वाला है बस difference यह होगा folia 2 के चकर में कि इसमें जोकर भी imagine करेगा hardly भी imagine करेगी पर कितना imagination है कितना सच है ये movie देख गे ही पता चलेगा तो मेरे इसाब से आप लोग कुछ dots अब connect कर पा रहे होगे अब इसका कुछ evidence हमें trailer के अंदर भी मिल जाता है movie में जो beautiful sets दिखाए जा रहे हैं जिसमें dance sequences take place कर रहे हैं वो देख के कम से कम ऐसा लगत हो रहा है कि सब कुछ real नहीं है बागी trailer की tone की बात करें यहाँ पे feel होता है कि जो जोकर की life पहुत जादा dark थी उसको Harley Quinn ने पहुत जादा light बना दिया है यह नहीं कर रहा हो movie light hearted होगी movie अब भी dark होने वाली है पर at least जोकर की life में कोई आ गया है तो उसकी life से जो loneliness है जो खाली पन है वो जा चुका है बागी अब बाते करें कि movie musical कितनी होगी तो movie में अच्छे खासे गाने है movie की director ने confirm कर दिया है और director सेम है Todd Phillips जोनों ने जोकर one direct की थी अब गानी कितना जादा movie को impact कर सकते है यह भी movie के बाद ही हम quality को जच्च कर पाएंगे पर आपको थोड़ी सी guarantee यहां बे मिल सकती है since director सेम है तो हो सकता है कि movie अपनी quality maintain करी रहे और एक musical होने के बाद भी अच्छी निकल है क्योंकि ऐसा कोई hard and fast rule तो है ने ना कि musical movie अच्छी नहीं हो सकती है तो यही था आज के वीडियो में आप बताईए आपको जोकर 2 का ट्रेलर कैसा लगा और वीडियो अच्छी लगी होगी तो इसको लाइक करिएगा चालो तो सब्स्राइब करिए and thanks for watch